नमस्कार दोस्तों, कहानियों की दुनिया में आपका स्वागत है। यहाँ आपको रोज़ नई नई पारिवारिक और सामाजिक कहानियाँ सुनने को मिलेंगी। हर कहानियों से आपको कुछ ना कुछ प्रेरणा और कुछ ना कुछ सीख मिलेगी, क्योंकि कहानियाँ हमारे समाज का दर्पण होती है और कहानियों के माध्यम से नित्य हमारे सामने नई नई चुनौतियाँ उजागर होती हैं, कुछ समाज की और कुछ परिवार की।
हमारी आज की कहानी है, क्या देवरानी को जेठानी की कीमत समझ में आई? तो चलिए कहानी को शुरू करते हैं। निधि को अपने आप पर बहुत गर्व था और हो भी क्यों नहीं, जितना सुंदर शरीर उसने पाया था उतना ही कुशाग्र दिमाग। पढ़ाई खत्म होते ही उसे अपनी मनपसंद नौकरी मिली और अपना मन चाहा जीवन साथी। संजय और निधि एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। संजय ने आगे जाकर सरकारी नौकरी कर ली और निधि ने पीएचडी कर कॉलेज में लेक्चरर की नौकरी पा ली। अभी उसके नियुक्ति अनुबंध के आधार पर थी, पर कुछ समय बाद पक्की हो जानी थी। संजय को निधि बहुत पसंद थी और निधि को भी संजय पसंद था। दोनों ने अपने अपने घर बात की और उनकी शादी जल्दी हो ही गई। संजय के दो भाई थे, बड़ा भाई यहीं उनके साथ रहता था। मझले भाई की नौकरी दूसरे शहर में थी, वो अपने घर परिवार के साथ वहीं रहता था। निधि के सास ससुर जमाने के अनुसार चलने वाले थे। उन्होंने बच्चों के जीवन जीने के ढंग पर कभी हस्तक्षेप नहीं किया। निधि की जेठानी शोभा एक सीधी सादी घरेलू औरत थी, जो अपने पति सुरेश का कहा सुना मानकर जीवन जीने में विश्वास रखती थी। शोभा की शादी को दस साल हो गए थे, पर उनके यहाँ कोई बच्चा नहीं था। निधि शुरू से एकल परिवार में रही थी। संयुक्त परिवार में उसकी कोई आस्था नहीं थी। शांत जीवन पसंद करने वाली निधि चाहती तो थी कि पति को कहे अलग घर बसाने को, पर शादी के कुछ ही दिन होने के कारण वो संजय से कुछ नहीं बोल पाई। ससुराल में उसको कोई दिक्कत नहीं थी। शादी के दो महीने गुजर जाने के बाद भी घर के कामों में उसने कोई रुचि नहीं ली थी। उसकी सास और जेठानी का मानना था कि बाहर के काम करने की वजह से निधि बहुत थक जाती है, घर पर भी अगले लेक्चर के लिए पढ़ना पड़ता है, इसलिए घर के कामों में उसे झोंक देना कहीं से सही नहीं है। समय के साथ निधि स्वयं ही घर और बाहर के कामों में सामंजस्य बैठा लेगी। अपने घर वालों के बर्ताव पर निधि उनकी शुक्रगुजार नहीं थी, बल्कि इसे वो अपना हक समझती थी। शोभा निधि को अपनी छोटी बहन की तरह समझती थी, पर निधि को शोभा पर हंसी आती थी। उसके नज़दीक शोभा ऐसी औरत थी जिसके दिमाग को पनपने का मौका ही नहीं मिला था। जैसा सुरेश ने कहा वैसा मान लेती। सुरेश की पसंद नापसंद उसकी पसंद नापसंद थी। उसके कपड़े और गहने सब उसके पति और सास के पसंद नापसंद पर निर्भर थे। निधि को कभी कभी शोभा की मासूमियत पर तरस भी आता था कि शोभा कुछ सोच क्यों नहीं पाती।
एक साल गुजरते गुजरते निधि माँ बनने वाली थी। तय समय पर उसने प्यारी सी गुड़िया को जन्म दिया। इतना अच्छा ससुराल मिला था उसे कि मायके जाने की भी ज़रूरत नहीं हुई। नौ महीने पूरे होने के बाद उसने कॉलेज वापस ज्वाइन कर लिया। गुड़िया के आने की निधि से ज़्यादा खुशी शोभा को हुई थी। गुड़िया ने उसकी सूनी गोद भर दी थी। गुड़िया के सब काम करना उसे पसंद था। यहाँ तक कि निधि के घर आने के बाद भी शोभा गुड़िया को लेकर घूमती रहती। निधि भी खुश थी। उसको कामों में उसे बहुत तरक्की मिल रही थी। अपने शोधों पर उसने किताब लिखने का सोचा था। गुड़िया से उससे भी प्यार था, पर अपनी व्यस्तता के बीच वो गुड़िया पर कम ध्यान दे पाती थी। जेठानी शोभा को गुड़िया को संभाले देख निधि को लगता था कि उसने शोभा पर एहसान कर दिया, वरना उसके नसीब में कहाँ बच्चे खिलाना लिखा था। निधि की वजह से शोभा को एक खिलौना मिल गया था। इस बीच प्रमोशन के साथ संजय का ट्रांसफ़र भी हो गया। निधि के लिए यह एक बड़ी समस्या हो गई। चाहती तो वो भी थी कि संजय के साथ जाए, पर गुड़िया को कौन संभालेगा। अपने एक्सपीरियंस के आधार पर उसे नए शहर में नौकरी मिल जानी थी और हमेशा से उसका ये ख्वाब था कि वो संजय के साथ अपनी दुनिया बसाए, पर गुड़िया का क्या होगा। निधि के सास ने कहा कि गुड़िया को यहीं छोड़ जाओ, हम संभालेंगे। निधि गुड़िया को समय नहीं दे पाती थी, पर गुड़िया को छोड़कर जाने के ख्याल से उसके आंखों में आंसू आ गए। वो कर ही क्या सकती थी। संजय का कहना था कि निधि जॉब से ब्रेक ले और गुड़िया और उसके पास रहे, पर निधि को ये मंजूर नहीं था। वो जॉब नहीं छोड़ सकती थी। शोभा बहुत मान मनोहार कर रही थी कि गुड़िया को उसके पास रहने दिया जाए। आखिर में फैसला हुआ कि गुड़िया यहीं रहेगी, अपनी दादी और चाची के पास। अगले दिन निधि अपने पति के साथ नए शहर को निकल गई। कुछ दिनों बाद उसने घर को सजाना संवारना शुरू कर दिया। हर दीवार पर अपने मनपसंद के रंग लगवाए। दोनों कमरों की बालकनी में फूल पत्ते लगवाए। नई गृहस्थी शुरू करने में उसे बहुत आनंद आ रहा था। ये मेरा है, इस छोटे से वाक्य को जब उसने पूरे दिल से माना तो उससे कई गुना ज़्यादा उल्लास भर गया। किचन के डेकोरेशन अपनी मर्जी का किया। क्रॉकरी खरीदने में वो कई दुकान घूम चुकी थी। यहाँ उसके गलती सही पर कोई रोकने टोकने वाला नहीं था। उसकी अलहर गृहस्थी थी और उसे सजाने के अलबेले तरीके। पूरे मनोयोग से किया गया सजाव बहुत ही मनोरम हो गया था। हर दिन ऑफिस से आते ही संजय अपने तारीफ से उसमें एक उत्साह सा भर देता। संजय ने काम वाली ठीक कर दी थी, पर फुर्सत के पलों में निधि को अपने हाथों की बनी मैगी भी बहुत पसंद आती थी।
यहाँ आए उससे पंद्रह दिनों से ज़्यादा हो गया था। घर की सजावट काफ़ी हद तक हो गई थी। संजय ने उसके लिए एक कॉलेज में बात की थी। उसे पूरा विश्वास था कि निधि को नौकरी अवश्य ही मिल जाएगी और हुआ भी वही। कॉलेज में उसकी नियुक्ति हो गई। उसके किए शोध के कारणों से उसकी पहचान भी बढ़ गई थी। निधि का कॉलेज आना जाना जब से शुरू हुआ उसके कई दोस्त बन गए। कभी उसके घर कभी बाहर उनकी भेंट मुलाकात होने लगी। देखते देखते अब तीन महीने बीत गए। ऐसा संजोग लगा कि निधि का एक बार भी घर आना न हो सका। वीडियो कॉलिंग से हर दिन उसकी गुड़िया से बात होती थी। समय के गुजरते रहने के साथ साथ निधि को अपने जीवन में कुछ खालीपन महसूस होने लगा।
उस
उसके और संजय के बीच अब बातचीत के मुद्दे कम होने लगे थे। दोनों अपने अपने कामों में व्यस्त हो गए थे। नए घर को सजाने का भी उमंग धीरे धीरे खत्म होता जा रहा था। एक दिन की बात है, निधि अपने दोस्त प्रिया के घर गई।
प्रिया
प्रिया के बच्चों के साथ खेलते खेलते उसे गुड़िया की बहुत याद आई। कितने दिन हो गए उसे गुड़िया को देखे। बातों ही बातों में प्रिया ने उससे उसके बच्चे के बारे में पूछा।
पूछा।
निधि ने कहा, मैंने अपनी बेटी को अपने ससुराल में रखा है, अपनी सास और जेठानी के पास। मेरी जेठानी को बच्चा नहीं है, उनका भी मन लगा रहता है और मैं भी रिलैक्स रहती हूँ। ये कहकर निधि हंसने लगी। निधि, तुम तो सख्त दिल निकली, कैसे तुझे छोड़ा गया गुड़िया को? माना कि गुड़िया की वहाँ बहुत अच्छे से देखभाल होती है, पर तेरा मन कैसे माना? अपने बच्चों को खुद बड़ा करने का आनंद ही कुछ और है, और तेरे पति कैसे मान गए? मेरे प्यार के आगे संजय कुछ बोल नहीं पाते हैं। वैसे सच कह रही है तू प्रिया, मुझे भी लगता है कि सब कुछ होते हुए भी मैं अपने लाइफ में कुछ मिस कर रही हूँ। संजय और मेरी ज़िंदगी किसी मशीन की तरह चल रही है। हमारे पास एक दूसरे के लिए वक्त की बहुत कमी है, या सच कहूँ तो बातों की बहुत कमी हो गई है। शुरू शुरू में संजय कई बार ऑफिस से आते गुड़िया को मिस करते थे, जिसका जिक्र वो कई बार करते थे। बाद में उन्होंने कुछ कहना छोड़ दिया। हमारे आए तीन महीने से ऊपर हो गए हैं। कुछ ऐसा संजोग लगा कि हम इतने दिनों में एक बार भी गुड़िया से नहीं मिल पाए। उस दिन घर आकर निधि ने सोचा, सच ही तो प्रिया कह रही थी, कितने दिन हो गए हम गुड़िया को देखने नहीं गए। शायद यही कमी थी हमारी ज़िंदगी में, मैं समझ ही न पाई। संजय चाह कर भी मुझसे कुछ नहीं कह पाते होंगे। उन्होंने तो खुद ये प्रस्ताव दिया था कि मैं नौकरी छोड़कर उनके और गुड़िया के साथ रहूं, पर मैंने ही अपनी महत्वाकांक्षा के सामने किसी की भी नहीं सुनी। अब मुझे याद आ रहा है पहली बार में जब गुड़िया को छोड़कर ऑफिस गई थी तो गुड़िया कितना रोई थी। फिर ऑफिस से आने के बाद गुड़िया तो मुझसे चिपक ही गई थी। मैंने ही उससे बड़ी मुश्किल से अलग किया था। माना कि शोभा दीदी गुड़िया को दिन भर संभाले रखती, पर गुड़िया ने तो मेरे चारों ओर चक्कर लगाना नहीं छोड़ा था। वो अपनी तोतली बोली में अपने दिन भर का हाल मुझे बताना चाहती थी।
पर मैंने ही गुड़िया को समय नहीं दिया। मेरी बेरुखी ने गुड़िया को मुझसे दूर कर दिया। फिर संजय के साथ वहाँ आ जाना। निधि अपने सोच के दलदल में फंसती जा रही थी। तभी संजय आ गए। संजय, क्यों ना हम घर चलें, कितने दिन हो गए गुड़िया से मिले। आपको क्या गुड़िया की याद नहीं आती है? चलो, मैंने तुम्हें कभी मना किया है। बड़े ही उत्साह के साथ निधि जाने की तैयारी कर ली। गुड़िया के लिए ढेरों खिलौने लिए। शोभा के लिए उसके मन में बहुत सम्मान बढ़ गया था। उसे लग रहा था शोभा दीदी ने सच में उसकी गुड़िया को अकेले नहीं होने दिया। कितना प्यार किया उसे, मेरे भी हिस्से का। अगले दिन वो सब लोग घर पहुंच चुके थे। रास्ते भर निधि सोचती रही कि शोभा को कैसे धन्यवाद देना है, गुड़िया को कैसे प्यार करना है। उन लोगों को घर आए देख सब बहुत खुश हुए। निधि की आंखें गुड़िया को ढूंढ रही थी। गुड़िया अपनी चाची शोभा के गोद में खाना खा रही थी। आ जाओ मेरी गुड़िया, निधि ने जैसे ही उसे खींचना चाहा, गुड़िया शोभा के तरफ रोती हुई चिपक गई। निधि जितना उसे अपनी ओर खींचना चाहती, गुड़िया उतना ही शोभा के तरफ मम्मी मम्मी बोल रोती जाती। निधि को बहुत ही अजीब लग रहा था, क्या गुड़िया उसे भूल गई? तीन महीने ही तो हुए हैं। निधि की सास ने उससे कहा कि गुड़िया नींद में है इसलिए रो रही है। निधि अंदर तो चली आई, पर गुड़िया की बातें उसे याद आने लगी। उसे शोभा पर गुस्सा आ रहा था जिसने गुड़िया को उससे छीन लिया था। रास्ते भर उसने कितना शोभा को धन्यवाद दिया था, पर अब शोभा के पास गुड़िया को देखकर उसे बहुत जलन हो रही थी, खासकर गुड़िया का उसे माँ कहा जाना। कुछ देर बाद शोभा निधि के पास गुड़िया को लेकर आई। गुड़िया उससे भी हिल मिल गई। उसके लाए खिलौने चॉकलेट लेकर वो बहुत खुश हुई। गुड़िया ने उसे भी मम्मी मम्मी कहना शुरू कर दिया, पर निधि को शोभा को मम्मी कहा जाना बहुत अखरा था। दो दिन रहने के बाद आनंद ने निधि को जाने के लिए कहा, जाना नहीं है क्या? गुड़िया को ले जाएंगे। पर क्यों, कौन संभालेगा उसे? मैं कॉलेज से ब्रेक ले लूँगी, फिर हम सब साथ रहेंगे और तुम भी तो यही चाहते थे। हाँ ठीक है, पर अचानक तुम्हारे मन में ये कैसे आया? घर पर पूछा किसी से तुमने? पूछने की क्या ज़रूरत है, अपनी बेटी को ले जा रहे हैं साथ रखने को। फिर आपने देखा गुड़िया तो हमें भूल ही गई है, गुड़िया हमारे साथ ही जाएगी, आप घर पर बात कर लो। आनंद ने जैसे ही घर पर ये बात बताई, उसकी माँ बोली, क्यों बेटा, गुड़िया को हम अच्छे से नहीं रख रहे हैं क्या? फिर तुम लोग वहाँ अकेले गुड़िया को कैसे संभालोगे? निधि जॉब नहीं करेगी माँ। पर क्यों, इतना अच्छा उसका जॉब चल रहा है, कोई और बात है बताओ। ऐसी कोई बात नहीं है माँ, बस हम गुड़िया को अपने साथ रखना चाहते हैं। शोभा इन सब बातों में चुपचाप खड़ी थी, वो क्या बोल सकती थी। गुड़िया ने उसकी सोनी गोद भर दी थी, वो गुड़िया को रोके भी तो किस हद से। अपना आंसू रोके वो सारा वार्तालाप सुन रही थी। इतनी गहमा गहमी हुई और फिर तय हुआ कि गुड़िया निधि के साथ जाएगी।
पर जब जाने की बारी आई तो गुड़िया शोभा के बिना जाने को तैयार ही नहीं हुई। उसका बहुत रोना धोना हुआ और इस रोने में कांच का एक टुकड़ा उसके हाथों में चुभ गया। फिर गुड़िया को डॉक्टर के यहाँ ले जाया गया। हाथों पर मलहम पट्टी हुई। उसके जाने का प्रोग्राम कुछ दिन और बढ़ गया। आनंद के ऑफिस से छुट्टी बढ़ती जा रही थी। उसे निधि पर गुस्सा आ रहा था। अगले दिन उनके जाने का प्रोग्राम बना। गुड़िया को ढेर सारे खिलौने के सहारे बहलाते हुए कार में बिठा दिया गया। कार आगे भी बढ़ चली थी। गुड़िया आनंद और निधि के साथ खेलते हुए जा रही थी। फिर जैसे ही उसने कहा, मम्मी के पास जा रहे हैं, निधि के आंखों में शोभा का चेहरा घूम गया। शोभा की आंखें सूजी थी, ज़रूर वो रात भर रोई होगी। गुड़िया जैसे ही निधि के गोदी में सो गई, निधि का ध्यान शोभा की ओर जाने लगा। शोभा ने कितने प्यार से गुड़िया को रखा था। कहीं गुड़िया ने शोभा को ढूंढा, फिर क्या होगा? क्या वो गुड़िया को संभाल पाएगी? आनंद ने उसे कितना समझाया था कि गुड़िया बच्ची है, उसे थोड़ा समय दो।
निधि।
अपने जिद में निर्णय लेकर जैसे तुमने एक बार उसके बाल मन को रौदा था, फिर से उसे मत तोड़ो। गुड़िया की निश्चित भरी नींद को देखकर निधि सोचने लगी, मैं इतनी स्वार्थी कैसे हो गई? गुड़िया को मुझे थोड़ा समय देना चाहिए था। अपने जलन में मैंने इसके साथ बड़ा जुर्म किया। माँ का प्यार बच्चों की भलाई के लिए होता है, खुद के स्वार्थ के लिए नहीं। अपनी ममता को संतुष्ट करने में मैंने गुड़िया को उसके चाची से अलग नहीं कर सकती। निधि ने आनंद से कहा, गाड़ी वापस ले चलो आनंद। अब क्या हुआ? घर वापस चलो, गुड़िया जागते ही रोने लगेगी और घर वालों को ढूंढेगी। आपने सही कहा था कि हमें गुड़िया को थोड़ा वक्त देना चाहिए था, हमें इस तरह मनमानी नहीं करनी चाहिए थी। घर पहुंचते ही गुड़िया को देखते ही शोभा उससे ऐसे लिपट गई जैसे बरसों से बिछड़ी हो। शोभा की आंखें रोते रोते सूज गई थी। निधि की आंखों से भी आंसू बहने लगे। वह माँ बेटी का मिलन देखने लगी थी। कैसे गुड़िया भी शोभा से लिपट गई थी। आनंद ने कहा, चलो निधि, हम निकलते हैं। निधि की सास ने कहा, पर गुड़िया। माँ, हम दीदी की अमानत उन्हें लौटाने आए थे। अभी गुड़िया को सुबह दीदी की ही ज़रूरत है। और यह कहकर दोनों मुस्कुराते हुए वापस लौट गए। निधि अपने निर्णय पर बहुत खुश हो रही थी, क्योंकि उसने स्वार्थी बनकर नहीं बल्कि अपनी बेटी के लिए सही निर्णय लिया था। यह कहानी आपको कैसी लगी, आप हमें अपनी राय comment ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं अगली कहानी में।